चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग question no 12 को हल करने वाले हैं। देखिए question no 12 क्या कह रहा है। आकृति 12.30 में ओ ए सी बी केंद्र ओ, यहाँ पे देखिए आकृति 12.30 बनी हुई है और इस आकृति में ओ ए सी बी, ओ ए सी बी केंद्र ओ, यहाँ पे केंद्र ओ है और त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर वाले एक वृत्त का चतुर्थांश है। यानी कि ये जो आप आकृति देख रहे हो, ये जो आकृति आप देख रहे हो, ये आकृति ओ ए सी बी एक वृत्त का चतुर्थांश है और इसकी जो त्रिज्या है, इसकी ये जो त्रिज्या है कितनी है, 3.5 सेंटीमीटर। यदि O D is equal to 2 centimetre, यानी कि यहाँ पे ये जो ओ डी दे रहा है, ओ डी कितना है, ओ डी 2 सेंटीमीटर है और जो वृत्त की त्रिज्या दे रहा है कितना है, वृत्त की त्रिज्या दे रहा है 3.5 सेंटीमीटर। तो निम्नलिखित के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हमें क्या क्या बताना है, हमें बताना है चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल, ओ ए सी बी, यानी कि ये जो आपको पूरी आकृति दिख रही है, इस पूरी आकृति का हमें क्षेत्रफल बताना है। और दूसरे नंबर पे हमें क्या बताना है, छायांकित भाग। यहाँ पे आपको जो छायांकित भाग दिख रहा है, इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल हमें निकालना है। तो चलिए हम लोग इसको निकालते हैं। यहाँ पे देखिए ये जो बन रहा है, देखिए ये क्या बन रहा है, एक त्रिज्यखंड बन रहा है, ये एक त्रिज्यखंड बन रहा है। ए वृत्त की त्रिज्या है और ए भी वृत्त की त्रिज्या है। ए कितना है, ए भी 3.5 सेंटीमीटर है। तो और ए एंगल कितना है, सेंट्रल एंगल कितना है, सेंट्रल एंगल कितना है, 90 डिग्री। तो लिखिए ओ ए सी बी का क्षेत्रफल, ओ ए सी बी का क्षेत्रफल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, pi r square theta upon three sixty degree. Pi का वैल्यू बाईस बटे सात, आर स्क्वायर यानी कि तीन दशमलव पाँच का स्क्वायर कर दीजिए, इंटू थीटा, और थीटा कितना है 90 डिग्री, थीटा कितना है 90 डिग्री, अपॉन में कितना हो जाएगा? थ्री सिक्सटी। कैंसिल करिए, फोर टाइम्स आएगा, इसको काटिए, यहाँ पे दो हो जाएगा, यहाँ से इलेवन। लिखिए, इलेवन को मल्टीप्लाई करिए थ्री पॉइंट फाइव से और अपॉन में क्या हो जाएगा? फोर। तो मल्टीप्लाई करके लिख लीजिए, ग्यारह पचे पचपन के पाँच हासिल पाँच, ग्यारह तीन तैंतीस और पाँच अड़तीस, अपॉन में फोर, इतना आ गया सेंटीमी यस सेंटीमीटर स्क्वायर। यहाँ पे आप जो चतुर्थांश देख रहे हो O A C B, O A C B का क्षेत्रफल कितना आ गया? अड़तीस दशमलव पाँच बटे फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो आपको छायांकित भाग का हमें सेकंड नंबर पे निकालना है, फर्स्ट नंबर हमने निकाल लिया, फर्स्ट नंबर हमको निकालना था चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल। तो हमारे पास ओ ए सी बी का क्षेत्रफल कितना आ गया? अड़तीस दशमलव पाँच अपॉन में फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए इसको ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, दो से मल्टीप्लाई करिए, दो पंचे दस के शून्य हासिल एक, और दो आठ सोलह, एक सत्रह के साथ हासिल एक, और दो तिया छः, एक सात बटे आठ। तो एक कुछ तरी, इस तरीके से हो जाएगा सतहत्तर बटे आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्षेत्रफल हो गया ओ ए सी बी का क्षेत्रफल। यहाँ पे आप देखिए ओ ए सी बी का क्षेत्रफल हमारे पास इतना आ गया। अब देखिए हमें इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है। यहाँ पे आपको जो छायांकित भाग दिख रहा है हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है। तो ये जो ओ ए सी बी का क्षेत्रफल है, ओ ए सी बी के क्षेत्रफल में से अगर हम ओ बी डी के क्षेत्रफल को माइनस कर देंगे, देखिए यहाँ पे जो त्रिभुज बन रहा है ओ बी डी, अगर हम त्रिभुज ओ बी डी के क्षेत्रफल को माइनस कर देंगे तो हमें ए वाला क्षेत्रफल मिल जाएगा ना। तो हम लोग यही करते हैं। चलिए हम लोग सबसे पहले त्रिभुज ओ बी डी का क्षेत्रफल निकालते हैं। क्या हो जाएगा, त्रिभुज ओ बी डी का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, एक बटे दो ओ डी गुणे ओ बी, ओ डी गुणे ओ बी एक बटे दो लिखिए। ओ डी कितना है, ओ डी है दो, ओ बी कितना है थ्री पॉइंट फाइव, इससे कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पर बचेगा three point five centimetre square. ये हमारे पास त्रिभुज ओ बी डी का क्षेत्रफल आ गया। अब हम लोग छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालते हैं। तो देखिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, छायांकित भाग का क्षेत्रफल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? देखिए ओ ए सी बी के क्षेत्रफल में से माइनस कर दीजिए इस त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो ओ ए सी बी का क्षेत्रफल हमारे पास कितना आया है? सेवेंटी सेवन अपॉन एट और त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना आया है? थ्री पॉइंट फाइव। इसको हम लोग हल करते हैं तो लिख दीजिए seventy seven upon eight minus, तो इसको थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। इसको हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। और देखिए हर बराबर करिए इसका, यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस बटे आठ और माइनस कर दीजिए, सत्रह में से आठ गया नौ, छः में से दो गया चार, छः में से दो गया चार बटे में आठ। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, उनचास बटे आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर आप लोग देखिए, ये जो आपको छायांकित भाग दिख रहा है, इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल कितना आ गया, उनचास बटे आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर आप लोग राइट करना चाहते हैं तो इसको राइट कर लीजिए।